हलो फ्रेंड्स वेलकम टोरा लेंड दोस्तों आई प्रोडक्शन के एक बहुती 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 फिल्म वामी उनके यूट्यूब चनल पर अप्लोड हो चुकी है जिससे आप नीचे दिये गए लिंक पर जाकर देख सकते हैं तो आज मैं फिर आपके लिए एक बहुती अच्छी मूव का एक्स्प्रेंशन लेकर आया हूँ और साथ में एक अनौश्मेंट भी है जो कि आप सभी फेंस के लिए बहुती फायदे मन है आप सभी लोगों के इतने प्यार और सपोर्ट से काफी कम समय में हमारे चैनल 25,000 सब ज्यादा बहुत चुका है और इसी के साथ में एक नया चैनल भी लॉंच कर रहा हूं जिसमें होरर के अलावा और भी कई सारी मूविस के एक्स्प्रेंशन होंगे ताकि थ्रीलर साइफाइ क्राइम मूविस के लवर्स भी इससे इंज्वर कर पाए तो आप सभी इस चैनल क भी सब्सक्राइब जरूर करें क्योंकि ऐसा करने में आपको एक सेकेंड से भी कम समय लगेगा और इसका लिंक तो मैंने डिस्क्रिप्शन में दे ही दिया है तो हम आगे चलते हैं हमारे आज की वीडियो की तरफ दोस्तो हमारी आज की इस मूवी का नाम है डेड़ गल जि इस पूरी मूवी को देख सकते हैं मूवी की स्टर्टिंग में हम एक पूरे खाली स्कूल को देखते हैं जहाँ पर एक भी स्टुडेंट नहीं था सारे स्टुडेंट लज्ज के लिए बाहर गई हुए थे भार रिकी नाम का एक लड़का अपने फ्रेंड जेटी से कहता है कि काज दूसरों की ही तरह उनकी लाइफ में भी कोई लड़की होती जिसके साथ वो हर रात फन कर सकते हैं अब भी जोवान नाम की एक लड़की रिके के पास से निकलती है जिसे रिकी बच्पन से प्यार करता था लेकिन जोवान का अल्रेडी ही जोनी नाम का वाइफरेंड था फिर जेटी रिकी से कहता है कि वो जोवान के उपर टाइम वेस्ट कर रहा है जोवान उसे बिल्कुल भी नहीं चाहती है जिसके बद रिकी और जेटी दोना सिगरेट पीने स्कूल को बंग करके चले जाते हैं जेटी रिकी से कहता है कि उसके पास बेर भी है जिसे वो ओपन में नहीं पी सकते और जेटी उसे एक बंद पड़ हुए पागल खाने में ले जाता है जहापर सालों से कोई भी आता जाता नहीं था वो वहां की खिड़की तोड़कर अंदर घुष जाते हैं फिर बेर पीते हैं जिसके बाद दुनों वहां पर काफी तोड़फुर करते हैं काफी समय तक ऐसा ही चलता है और फिर जेटी रिकी को ये कहता है कि अगर वो किसी से नहीं डरता तो नीचे बेस्मेंट में जाकर बत जाता है जिससे भाग कर दोनों एक छोटे से डक्ट में घुषकर एक अंजाने से रास्ते पर पहुच जाते हैं जहां पर एक जंग लगा हुआ बंद दर्वाजा था दोनों वापस नहीं जा सकते थे क्योंकि कुट्ता वहीं पर था और वो दोनों ये फेसला करते हैं कि व वहाँ पर एक लड़की की लाश प्लास्टिक बेग में पैक हुई पड़ी हुई थी वो ये नोटिस करते हैं कि उस लड़की के शरीर पर एक भी कपले का तुकड़ा मोजूद नहीं है और उस लड़की के सांसे अभी भी चल रही है यानि कि वो लड़की कोई लाश नहीं है बलकि जिन्दा लड़की है लेकिन ऐसा कैसे हो सकता था क्योंकि जिस दर्वाजे से वह अंदर आये थे उस पर जंग लगा हुआ था यानि कि काफी समय से दर्वाजा ऐसा ही बन था जेटी और रिकी यह तो समझ जाते हैं कि यहां पर कोई भी आता जाता नहीं है लेकिन पुलिस को बुलाने को कहता है लेकिन जेटी उसे रोग देता है उसके दिमाग में कुछ औहीं चल रहा था जेटी रिकी से कहता है कि यह लड़की बहुत ज्यादा खुपसूरत है और वह इस लड़की को हमेशा उसके पास रखना चाता है फिर जेटी उस लड़की को इस असाइलम और इस लड़की के बारे में किसी को भी नहीं बताएगा रिकी घर जाकर पुलिस को कॉल करने के कोशिश करता है लेकिन वो ऐसा नहीं कर पाता रिकी काफी ज्यादा गुस्से में था और वो अगले दिन अपना गुस्सा गंट से फायर करके निकाल देता है ज जहां पर वो रिकी को एक इसी चीज बताता है जिससे सुनकर रिकी चोग जाता है जेटी रिकी से कहता है कि जब वो लड़की अपनी नींद से जागी तो उसने अपने आपको छोड़वाने की कोशिश की लेकिन वो जंजीरों में बंदी हुई थी और वो बिल्कुल भी च लड़की ने हिलना डूलना बन नहीं किया रिकी को इसा लग़ रहा था कि शायद जेटी ने उस लड़की को जान से मार धिया wise और फर से को बोल्ए की बात कारता है कि तब जेटी की बंदुक ले ले लेता है और उस बंदुक से उस लड़की के शरीर में तीन गोलिया मार रिकी को ये लगता है कि वो लड़की अब पूरी तरह से मर चुकी है लेकिन जब वो उस लड़की के पास जाता है तो ये पाता है कि गोली लगने के बाउजिद वो लड़की जिन्दा है और वो हिल डूल रही है जेटी उसे बताता है कि उसने उस लड़की को तीन बार मानने की कोशिश की लेकिन फिर भी नहीं मरी अब दोनों यह समझ नहीं पा रहेतें कि आखिरकर वह लड़की ही क्या जिसे की मारा नहीं जा सकता था यानि कि वह लड़की एक डेट गर्ल है जेटी रिकी से कहता है कि या तो वो इस लड़की को खत्म कर दे जो कि वो नहीं कर सकते थे या तो वो इस लड़की के साथ वो सब करें जो कि वो दूसरी लड़कियों के साथ करना चाते थे जिसे रिकी मना करके वहाँ से चला जाता है और वो ये बात किसी को भी नहीं बताता अगले दिन रिकी अपने स्कूल में होता है और वो अपने प्यार जोओन को उसके बॉइफरेंड के साथ देखकर काफी जिलिस होता है फिर वो वीलर नाम के एक लड़के के पास जाकर उसे सिगरेट के लिए पूछता है लेकिन वीलर रिकी को ये कहकर चला जाता है कि उसे एक लड़की से मिलने जाना है और वो दोनों ही अपने अपने रास्ते चले जाते हैं रिकी जब अपने रूम में होता है तो उसे जोवान की याद आती है और वो अपने sexual desire पूरी करने के लिए basement पली लड़की के पास asylum में चला जाता है जहाँ पर वो already wheeler को उस dead girl के साथ physical relationship बनाता हुआ देखता है और रिकी काफी गुस्ता हो जाता है क्योंकि जेटी ने उससे कटर लेने चला जाता है और वो अपने cycle बेचकर बोल्ट कटर खरीदता है फिरी की मौका देखकर asylum के basement में चला जाता है जहाँ पर डेड़कल अकेली थी रिकी डेड़कल से बात करने की कोशिश करता है लेकिन वो कोई response नहीं करती फिरी की उसके एक हाथ की जंजीर और से पकड़ लेती है जिसे वो बड़ी मुश्किल से चुड़वाता है और तभी वहां पर जेटी और वीलर के आने की आवाज होती है जिससे सुनकर रिकी वहीं basement में चुप जाता है जेटी डेड़कल के पास आकर उसे फिर से फिजिकली अब्यूस करता है और तभी जाता है कि ये काम रिकी नहीं किया है और जब रिकी चुपा हुआ था तो वो एक कमरे में एक चोटा सा पोधा देखता है जो कि अकेला ही एक रूम में लगा हुआ था जिसकी डिटेल में आपको इस वीडियो के end में बताऊंगा जिसके बाद रिकी वहां से निकलने में का पर रही है यानि कि वो अपने घाओों को रिकावर नहीं कर सकती अगले indem रिकी अपने स्कूल में होता है और वो जोवान को कोई जरूरत नहीं है उनके पास उनकी खुद की स्लेवियू है। विलर की ये बात सुनकर जॉनी और उसका एक वेंड रिकी और विलर को अपने कार के डिक्की में भरकर असायलिम में ले जाता है। जहाँ पर रिकी विलर को अपना मूव बंद करने को कहता है लेकिन विलर जोनी के आगे उस डेड़ गल के सारी बाते उगल देता है जिसे सुनने के बाद जोनी डेड़ गल के पास जाता है जहाँ पर जेटी उसे मिलता है और वो उसे ये ओफर करता है कि वो डेड़ गल के सा खुन बेना शुरू हो जाता है जिसके बाद जोनी और उसका फ्रेंड पुलिस को बुलाने की बात करता है लेकिन जेटी उसे यह कहता है कि उसने उस लड़की का रेप किया और बच्वाम में उस लड़की ने उसे काट लिया जिससे डरकर जोनी पुलिस के पास नहीं जाता और वहां से चुपचाप चला जाता है अपने आपको डेट गल से जुड़वाने के लिए जोनी ने उस डेट गल के चेरे पर कई वार किये थे जिससे कि उसका चेरा काफी बिगड़ जाता है कुछ दिनों के बाद हम यह देखते है कि रिकी फिर से जोन को प्रपोस करता है और वो फिर से उसे मना कर देती है इधर जेटी ना तो स्कूल जाता था और ना ही कहीं ओर जाता था उसने असाइलम के बेस्मेंट में ही अपना घर बना लिया था जेटी लगाता है डेट गल को सलेव के जिससे यूस करता था और उसके बिगड़ हुए चेरे पर मेकप लेकिन डेट गल ही उस कुट्टे को काट कर मार डालती है इधर इसकूल में क्लास के दोरान जोनी को बहुत ही अजीब महसुस होता है और वो टोईलेट की और भागता है जहां पर वो यह देखता है कि उसका शेरीड भी अब डेड और आ है और टोईलेट करते समय उसके शे पोटो लगाई हुई थी ताकि उसका खराप चेहरा ना दिखें फिर जोनी का एक फ्रेंड वहाँ आकर डेट गल को खूलने की कोशिश करता है लेकिन जेटी डेड गल सही जोनी के फ्रेंड को कटवा देता है और जेटी को पता चलता है कि जिसे भी डेट गल काट लेती है वो भी उसी की तरह हो जाता है जेटी अब ये जान चुका था कि जिसे भी डेटगल काट लेगी वो भी उसी की तरह हो जाएगा और इसी बात का फाइदा उठा कर जेटी वीलर के साथ में गेस स्टेशन पर जाता है जहां से वो एक नई लड़की को पकड़ कर उसे फ्रेश डेटगल बनाएंगे और फिसे स्लेव की तरह यूस करेंगे लेकिन वो दोनों एक लड़की को किड्नेप करने में कामयब नहीं होते और तबी वहाँ पर जोआन आ जाती है और वो दोनों से ये पूछती है कि उन्होंने जोइनी के साथ क्या किया वो दोनों जोआन को बहला फुसला कर असाइलम में ले जाते हैं जहां पर वो उसे डेटगल बना सके इधर रिकी जेटी और सभी से तंग आ चुका था वो ये डिसाइट कर लेता है कि वो बेसमेंट में जाएगा और एक तलवार से डेटगल के छोटे छोटे तुकड़े करके उसे खत्म कर देगा फिर रिकी बेसमेंट में जाता है जहांपर वो डेटगल को बंदा हुआ देखता है वो उसे तलवार से मारने ही वाला होता है कि तब ही वो उसके पीछे जोआन को देखता है जिसे वो शान्त करने की कोशिश करता है और कहता है कि वो उसे यहां से बचा लेगा रिकी समझ नहीं पाता कि यहाँ पर जोआन आई के से और तभी वहाँ पर जेटी और विलर दोनों आ जाते हैं वो रिकी को ये बताते हैं कि वो जोआन को भी डेटगल बना लेंगे और उससे अपने लिए यूस करेंगे जेटी रिकी को कन्वेंस करता है कि वो जोवान को डेटगल बनाने में उनका साथ दे क्योंकि वो दोनों बच्पन के दोस्त है और जोवान उसे कभी भी प्यार नहीं करेगी वो रिकी को प्यार करने के बजाए मरना ज़्यादा पसंद करेगी तबी विलर जुआन को छूने के कोशिश करता है और गुस्से में आकर रिकी उसके हाथ को तलवार से कार देता है जेटी फिर रिकी से कहता है कि जुआन उसे कभी पसंद नहीं करेगी तबी अचानक डेट गल अपना हाथ खोल लेती है और विलर पर हमला कर देती है मोके का फाइदा उठा कर रिकी जुआन के हाथ खोल कर उसे वहाँ से भगा ले जाता है लेकिन सीलो तक पोशने पर उन्हें ये पता चलता है कि उपर का दर्वाजा लॉक है रिकी जोआन को वही रुकने का कहकर कुछ लाने को कहता है जिससे कि वो दर्वाजा खोल सके लेकिन जब रिकी वापस लोटकर आता है तो देखता है कि जोआन महाँ पर नहीं है और डेट गल जेटी को खा रही है फिर वो रिकी को महाँ पर खड़ा हुआ देख लेती है और रिकी ये समझ जाता है कि डेट गल अब उस पर हमला करने वाली है फिर डेट गल उसी की तरफ बढ़ती है लेकिन उस पर हमला नहीं करती उसे धक्का देखकर वहां का दर्वाजा तोड़कर भाग जाती है रिकी ये देखता है कि जोआन के पेट से खुन बे रहा है और वो ये बताती है कि जेटी ने उसके पेट में चाकु मारा है जेटी कहता है कि वो जोआन को बाइट करके उसे मरने से बचा सकता है लेकिन रिकी ऐसा नहीं चाहता था जुवान लगबग मरी रही थी और रिकी आखरी बार उससे I love you कहता है लेकिन जुवान उसका reply नहीं करती और उल्टा उसी के मुँपर थूख देती है और ये सीन यहीं पर कट हो जाता है मुवी के end में डेड़ गल को असाइलम से भागतावा दिखाते है और रिकी अपने नॉर्मल लाइफ में वापस आ जाता है और अब रिकी पहले से कई ज़्यादा खुश रहता था और शाम होते ही वो फिर असाइलम के बेस्मेंट में जाता है जहाँ पर काफी ज़्यादा रोमांटिक लाइट लगी हुई थी और फिर हम स्ट्रेचर पर जोआन को देखते हैं जो की पूरी तरह से सजी हुई थी और वो जिन्दा थी यानि कि जोआन अब डेड़ गल बन चुकी थी और ये मूवी इसे के साथ यही पर खत्म हो जाती है तो दोस्तों ये था डेड़ गल का एक्स्पेनेशन आप इश्वास करें या ना करें लेकिन ये एक जॉंबी मूवी है तो किस तरह से ये एक जॉंबी मूवी हुई मैं आपको बताता हूँ दरसल जो डेड़ गल जेटी और रिकी को मिली थी वो एकदम फ्रेश थी लेकिन वो बोल नहीं सकती थी और वो अपने घावों को फिर से ठीक नहीं कर सकती थी डेड़ जिस भी इंसान को काटती थी वो इंसान उसे की हतारा इंफेक्ट हो जाता था जेटी और विलर ने डेटगल को सलेव के तरह रखा लेकिन विलर ने जोनी के सामने सच उगल दिया और जोनी को डेटगल ने काट लिया जिसके बाद जोनी भी इनफेक्ट हो गया फिर जब जेटी को ये पता चला तो वो जौन को एक नई टेड़ गर बनाने के लिए ले आए अब रिकी जौन से बच्पन से प्यार करता था लेकिन वो उस पर जारबे ध्यान नहीं देती थी और अंते में जब मरते हुए जौन रिकी की इंसल्ट कर देती है तो रिकी जौन को जेटी से कटवा देता है ताकि जौन अब रिकी के पास ही रहे अब में सवल ये था कि अकेर का डेड़ गर्ल इंफेक्ट कैसे हुई तो ये तो इस मूवी में कहीं नहीं बताय गया है लेकिन असाइलम में रिकी एक पोदा देखता है जिसमें फूल खिलावा था और ये अकेला ऐसा पोदा था जो कि वहाँ पर सर्वाइब कर रहा था तो एक मतलब भी हो सकता है कि असाइलम में डॉक्टर्स पागल लोगों पर अमर होने की दवाव का टेस्ट कर रहे है जो कि उस पोदे से बनाई जाती है जिसके साइड एफेक्ट से एक इंसान जिंदा लाश में मतल जाता है या फिर इसका कुछ और कारण होगा आपको क्या लगता है कमेंट करके ज़रूर बताना और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक ज़रू करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलेगा क्योंकि और भी कई सारे वीडियोस जिल्दी आने वाले हैं